दिल्ली के बादली इलाके के यादव नगर और बादली स्टेशन के आसपास की कॉलोनियों की सुरक्षा को लेकर दिल्ली पुलिस और आपीएफ के साथ आसपास की R.W.A. ने मीटिंग की. इसमें कई संस्थाओं ने भी भाग लिया सभी का एक ही मकसद था कि दिल्ली पुलिस और आरपीएफ का समन्वे हो और आरडब्रीव एभी कानून व्यवस्था में अपना सहयोग करें, जिससे बढ़ते क्राइम को रोका जा सके. रेल्वे स्टेशन के आसपास स्नीचिंग जैसी घटना होना लड़कियों के स्कूल के आसपास कोच सामाजिक तत्वों का गुमना इन सभी समस्याओं के निदान के लिए नीटिग रखी गई थी. नीटिग का आयोजन गौरी शंकर मंदिर यादव नगर में किया गया इस नीटिग में समयपुर बादली थाना प्रभारी अक्षय कुमार एडिशनल SHO प्रवीन वत्स, आपीएफ SHO एला मीना, चौकी प्रभारी पंकज यादव शामिल थे. साथ में RWA यादव नगर शिफपुरी, जन्हित प्रयास समिती, युवा एक्ता मंच्वा युवा कमेटी, साथ ही यादव नगर के बड़े बुजूर्गों ने भाग लिया. पी शर्मा, राजकुमार, RWA शिफपुरी अध्यक्ष प्रेम सिंग दहिया, युवा एक्ता मंच्यादव नगर दिनेश, सतीश, सुरेश, मुकेश, नवीन, रमन, नरेश, पवन, योगिंदर, हरिमोहन, नव युवा कमेटी मनोज बंसल, बंटी बंसल, विनूर जिंदल इस मीटिंग में जो मुख्य रूप से मुद्दे उठाए गए और जिन पर आश्वासन मिला है कि वो कार्य जिनके ऊपर काफी गौर किया जाएगा, उनमें यादवनगर के चारों तरफ बेरिकेटिग, यादवनगर के सभी मुख्य गलियों में पुलिस पेट्रोलिग को बढ़ाया जाएगा. बादली स्टेशन पर मेट्रो स्टेशन के पीछे पीसी आसपोर्ट बनाए जाएं. राजकिय कन्या विद्यालय के आसपास पुलिस के जवानों की मुस्तेदी होगी और पुलिस की पेट्रोलिग भी होगी. समय पुर बादली मेट्रो स्टेशन के पा कानून विवस्था की जिम्मेदारी है, उन विभागों को साथ लेकर विचार कर रहे हैं, कैसे उन समस्याओं का निदान हो। आपने अभी अभी तक YouTube पर News को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो अपने YouTube में Double News को सब्सक्राइब जरूर करें, YouTube में Double News का कोई भी वीडियो खोलने पर उसके नीचे आपको Red Color का सब्सक्राइब बटन दिखाई देगा, उसको दबाए चैनल सब्सक्राइब हो जाएगा। उसके पास में आपको एक बेल अर्थाग घंटी का आइकॉन दिखाई देगा यदि उसको भी दबाई क्योंकि उससे आपको नोटिफिकेशन भी इस चैनल पर नई वीडियो अपलोड होते ही मिलेगा क्योंकि छोटी छोटी अपने आसपास की समस्यां आर डव्यू ए की कोशिश और कार्यक्रमों की जानकारी के लिए अपने एरिया में क्राइम की सूचना के लिए आप 뉴스 को यूट्यूब पर भी सब्स्क्राइब करें जो बिल्कुल फ्री होता है और हमारी वेब पोर्तल डबल का समन भे हूँ दोनों में संयुक्त बैटको क्योंकि हमारे यहां अक्सार क्राइम जो है रेली इस्टेशन और उसके आसपास होता है और जब क्राइम होता है तो हम जब सिकायत करते हैं तो आर पे अब कहता है यह मेरा उसमें जुडिस्री में नहीं आती और लोकल पुलिस कह करते हैं कि हम इसमें कारवाई करेंगी तो आज हमने कलोनी में यादो नगर में यह व्लोग गोरिसंगर मंदिर में एक बैठका आयूजन किया जिसमें हमने अपने बिंदुवार क्वेंट्स रखें वो चाहे गल स्कूल में आने जाने वाली कर्णियाओं के लिए सुरक्सा हो या कलोनी के अंदर हमारे CCTV और बेरिगेटिंग और आपका बोले तो गस्त जो की विशेस रहती है पुलिस की गस्त यदि पुलिस अपनी रेगुलर गस्त करें तो समाधान लगबग हो जाएं पर फोकस मानने के लिए आज हैं क्योंकि आज से दो साल पहले हमने बैठक की दिल्ली पुलिस के साथ जिसमें हमने आर्पी अपको इनवोल नहीं किया था कोई किस तरह जोड़े उसमें हमारे ACP आए थे और लोकल सचो थे और काफी पॉइंट्स को हमने कवर किया आज को नहीं और क्या नाम था उनका किस तलब पर तो आज की जो हमारी मीटिंग रही आज वो सब आए और हमारी सिकाहितों पर उन्होंने सुना और हमारी आड ओ ने भी स्काहिते रखी और उन पर समाधान के लिए उन्योंने अपनी बात रखेंगे यहां कोई द्यान दिया जा रहा था, वो आवगत कराया गया और जो गल्फ स्कूल हमारे नजदीक एक ही है, उसकी जो समझ्चा ही थी, वो सारी जो भी हमारा रडवल्यो के, दो रडवल्यो एव, टीचर्स कलोनी, यादो नगर, दोनों के जो आदेक्स थे, उन सबने घुजुर को ने, युवाव ने सबने बढ़ चटगे हिस्सा लिया, और आश्वासन मिला हमें, आर्पीएफ की तरफ से और लोकल पुलिस से, कि आगे इन फूचर हम आपके साथ मिलके चलेंगे, और आपकी सक्त जरूरत है, हम आपके साथ मिलके, जो भी समझ चांगे कर निदान करेंगे, और बहुत अच्छा रहा, मैं एक स्पोर्स परसन होने के नाते, इनको ठैंक्स दूँगा, और मैं हमेशा इनके साथ आगे भ साथ में होगा, मैं इनके साथ हूँ, बदाई इनको बहुत बहुत शुब कामने हैं, दोनों डिपार्टमेंट को और इतेज और रावल वसिस्ट को,